बिहार के टोटी कांड पर सिर्फ बिहार ही नहीं पूरे देश में सियासत तेज है। पूरे मामले पर जहां शिवसेना फायर हो गई और बीजेपी पर आम जनता की राजनीति न करके व्यक्तिगत टीका टिप्पणी का आरोप लगाती नजर आई, वहीं Chirag Paswan ने तेजस्वी यादव पर लगे आरोप पर चुप्पी साध ली है। पूरे मामले पर शिवसेना और Chirag Paswan का बयान सुनिए।
हाँ, बीजेपी का स्तर देखिए क्या स्तर हो गया है कि अब वो राजनीति नहीं करते हैं, वो सिर्फ पर्सनल एलिगेशंस लगाते हैं। Personal attack, character assassination, trolling, ये इनकी आदत रह गई है। मैं कहती हूँ बिहार के मुद्दों पे बात करिए, बिहार के लिए आपने क्या किया? सबसे ज्यादा समय तक आपकी सरकार रही है आरजेडी के साथ, जेडीयू के साथ। बीच में उन लोगों ने आरजेडी के साथ हाथ बढ़ाया था Nitish Kumar जी ने, फिर से उन्होंने यू टर्न लिया। ज्यादा से ज्यादा कार्यकाल आप दोनों का ही रहा है। आपने बिहार के लिए क्या किया? बिहार की प्रगति उन्नति के लिए क्या किया? बिहार के युवाओं के लिए क्या किया? महिलाओं के लिए क्या किया? पुरुषों के लिए क्या किया? किसानों के लिए क्या किया? ये सारे सवाल इनसे पूछे जाएंगे। इस तरीके के पर्सनल एलिगेशंस लगाकर कि वो ये लेकर चले गए, ये वो लेकर चले गए, अगर किताबें खुलेंगी बहुत लोगों की खुलेंगी। तो इससे हटकर बिहार के विकास की बात करें तो ज्यादा ठीक रहेगा। उस पर चर्चा करें, उस पर डिबेट करें। पर्सनल एलिगेशंस लगाकर और दो दिन की अपनी न्यूज हेडलाइंस बना देना।
सजा भी आप ही को भुगतनी पड़ेगी।
चिराग, बंगला पे सियासत हो रहा है, तेजस्वी यादव ने जिस तरीके से बंगला खाली किया, कहा जा
ये सब ये सब ये सब।
बता दें कि तेजस्वी यादव पर सरकारी आवास खाली करने के बाद बीजेपी ने गंभीर आरोप लगा दिया। बीजेपी ने दावा कर दिया कि तेजस्वी यादव ने जब सरकारी बंगला खाली किया तो अपने साथ एसी, कारपेट, नल और बेसिन तक उखाड़ ले गए। इस पूरे मामले पर बिहार में लगातार सियासत तेज है, लेकिन शिवसेना तेजस्वी यादव के बचाव में आ खड़ी हुई है। वहीं Chirag Paswan ने भी तेजस्वी यादव से अपने रिश्ते को निभाते हुए पूरे मामले पर कमेंट करने से इनकार कर दिया है। इस पूरे घटनाक्रम पर आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं। ब्यूरो रिपोर्ट, बिहार तक।